हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का पौने छः के लगभग हो रहा था और हम लोग उठ चुके हैं और रात भर बारिश हुई है और काफ़ी अच्छी जो हवा चली है ना, हवा के साथ बारिश हुई है। तो वॉशिंग मशीन का जो कवर था वो सब उड़ गया <laughs> था, तो नीचे गिर गया था। ये तो कही कि वॉशिंग मशीन खाली था, उसमें कुछ था नहीं, तो पानी वानी कुछ नहीं भरा था। हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी सुबह का सवा सात हो चुका है और घर की हालत देख लीजिए। जी अभी नाश्ता करके गई है और आज उसको बना के दिए है, खा के गई है चावल का चीला। स्कूल में बच्चे लेकर आते हैं ना कि अपना टेंशन हो जाता है। कल से कह रही थी कि मैं मम्मी से सब लोग ना चावल का लेकर आते हैं चीला, तो हमको भी चावल का चीला बना के दीजिएगा। अब कभी लाइफ में कभी चावल का चीला नहीं बनाए थे, तो अब समझ में नहीं आता कि कैसे बनाए कैसे बनाए। रात में ही ना चावल को फुला दिए थे, लेकिन सुबह उठ के ना समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर चावल का चीला बनाए कैसे। लेकिन हाँ, फिर भी हाँ, अपना उसमें दिमाग लगा लगा के इतना जो रेसिपी आजकल बना रहे हैं ना कि, <laughs> कि दिमाग ना बहुत तेजी से काम करता है। तो आ, सब कुछ मिला विला के बनाए थे चावल का चीला और बहुत ज़्यादा यम्मी लगा। तो आ, मुझे नहीं, मैं तो खाई नहीं, लेकिन हाँ ये लोग खाए तो जिया को भी बहुत अच्छा लगा और वो लेके भी गई, ये भी खाए। और ये आज ऑफिस नहीं गए हैं। रीज़न ये हुआ कि वैसे भी रात में कल आ, कल इनकी इवनिंग की शिफ्ट थी, तो रात में हम लोग आए, खाना वाना खाते होते हम लोग आए, हम लोग ये आए <laughs> इतनी हड़बड़ी में ना कि हम कुछ भी बोल सकते हैं। तो रात में ये आए, खाना वाना खाए, उसके बाद हम लोग बारह साढ़े बारह बजे सोए हैं और चार बजे से जागे हैं, क्योंकि नींद में क्या हुआ ना कि इनका इधर का पैर का इनका नस पता नहीं कैसे चढ़ गया और इतना भयंकर वाला चढ़ गया ना कि उनको दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो सुबह बोले कि ऑफिस जाएंगे, फिर भी जाएंगे जाएंगे कर रहे थे। फिर उनको नाश्ता वास्ता दे दिए, आधा अधूरा पहन लिए थे ड्रेस व्रेस सब कुछ, लेकिन लास्ट में जब नहीं वो हिम्मत हुआ तो हम बोले रहने दीजिए, मत जाइए। तो ये ऑफिस नहीं गए हैं और अब सारा दिन घर में रहेंगे तो आप समझ सकते हैं कि मेरा काम <laughs> कितना है। अधूरा अधूरा सा फटाफट काम कर लेते हैं और इनके लिए ना तेल गरम करेंगे, थोड़ा सा गरम तेल की मालिश कर देंगे और हो सकेगा तो ये दवा खा के एक आध घंटा सोएंगे और मौका मिलेगा तो हम भी सो जाए <laughs> मौका मिलेगा तो हम भी सो जाएंगे। तो चलिए फिर नाश्ता तो ये भी कर, कर चुके हैं, उस सुबह ही इनको नाश्ता दे चुके थे। जब ये बोले कि ऑफिस जाएंगे ऑफिस जाएंगे तो उनके अच्छा नाश्ता कर लीजिए, नाश्ता करके दवाई खा लीजिएगा, लेकिन ये ऑफिस नहीं गए तो नाश्ता कर चुके हैं। अभी हम ही सिर्फ बाकी है नाश्ता करने के लिए और जिया को छोड़कर ये आ भी गए, तुरंत गए तुरंत आ गए। अभी तक हम ब्लॉग बस स्टार्ट किए थे, हम सोचे कि चलो जल्दी जल्दी अपना काम कर लेते हैं। अभी हम हाय हेलो किए तब तक ये आ गए <laughs> मरीज आदमी।
लंगड़ू। <laughs> तो चलिए फिर तेल गरम कर देते हैं और तेल की इनकी मालिश कर देते हैं और बेड वेड सब कुछ ठीक कर देते हैं। तो चलिए फिर काम स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले तो ये ब्लैंकेट व्लैंकेट सब कुछ हटा देते हैं और चादर को ना आज सोचे थे कि आज चादर चेंज कर देंगे, लेकिन आज चादर चेंज नहीं करेंगे क्योंकि अभी इनकी तेल की मालिश करनी है ना। तो आ, होता क्या है ना कि तेल की अगर मालिश करिए तो बदन का जो तेल है वो चादर वादर पे ना बहुत ज़्यादा <laughs> जाता है, तो इसीलिए ना आज चेंज नहीं करेंगे। और इसके ऊपर ना एक पुरानी जो चादर है वो चादर भी बिछा देंगे जिससे कि तेल ये जो चादर है इसमें ना लगे, इसलिए ठीक है। तो यहाँ पे एक पुरानी जो चादर है वो ढूंढ रहे हैं कि जो एकदम एकदम से एकदम पुरानी हो गई हो उसको बिछा देते हैं ताकि चादर ख़राब ना हो। तो बस यहाँ पे देखिए तो बहुत पुरानी ये जो चादर थी ना, ये चादर मेरे ख्याल से तीन सौ रुपये में दो चादर या ऐसे चार सौ रुपये में दो चादर लिए थे और बहुत ही अच्छी चादर थी। भले बहुत जल्दी जैसे कि ख़राब हो गई लेकिन सूती था, इसके ऊपर ना सोने में बड़ा मज़ा आता था। कोई कोई चादर ऐसी होती है ना कि बिछाने के बाद उसमें आराम मिलता है, तो ये वो चादर थी और बहुत लोगों के घर में ये चादर थी क्योंकि सभी लोग ये चादर लिए थे। जब ऑफ़र अच्छा रहता है ना, जब चादर अच्छी मिल जाती है तो किसी एक के घर में देखिए, अच्छा कहाँ से लिए, अच्छा यहाँ से, अच्छा <laughs> एक ये ब्लू और एक पिंक, दो कलर में काफ़ी ज़्यादा चला था, मेरे पास दोनों ही कलर था। ठीक है। तो चादर में बिछा दी, जो कि कितना बेकार लग रहा है ना, लेकिन क्या करें, जब चादर ख़राब हो जाएगा तो इससे अच्छा है ना बचाने के लिए कुछ भी हो सकता है। तो चादर बिछा दिए हैं और इधर का रूम वूम सब ठीक कर दिए हैं और यहाँ पर जो ड्रेसिंग टेबल के सामान जो बाहर था उसको रख रहे हैं और साथ ही साथ में ना हम तेल ढूंढ रहे थे। आ, तेल जैसे कि लाल तेल जो आता है जो मालिश के लिए होता है ना, तो हम लोगों के यहाँ जो होता है मिलता है वो होता है कि उन्नाव का है ना, उन्नाव का तेल अगर जिसको जिसको पता होगा वो है, तो वो मालिश के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो उनको भी तेल, हम लोग जीसू जिया सबकी मालिश ना उसी से हुई है, तो बच्चों की जो हड्डियां हैं वो भी मजबूत होती है और तेल ना दर्द उर्द के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो अगर उसका गरम तेल की मालिश कर दीजिए ना तो आराम मिलता है। तो हम लोग लाते हैं, हाँ ये है कि थोड़ा सा महंगा पड़ता है लेकिन बस ये है कि आराम रहता है, तो ये चीज़ है। और ये सब जो तेल होती है ना, ये लोकल आपको राशन की दुकान इस तरह नहीं मिलेगा, मेडिकल स्टोर में ही मिलता है, जो कि हमारे यहाँ ख़त्म हो चुका है। और इस बार ना लाए भी नहीं है, काफ़ी टाइम हो गया इस बार नहीं लाए हैं। तो बस यहाँ पर नॉर्मल जो तेल है वो पकाने के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो लहसुन छिल रहे हैं, लहसुन और अजवाइन से तेल पकाते हैं क्योंकि अजवाइन भी गर्म होता है और लहसुन भी गर्म होता है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें लहसुन डाल दीजिए। बहुत लोग होते हैं ना कि महीन महीन कट करके डालते हैं, और मैं क्या करती हूँ ना लहसुन को ना कूट देती हूँ, जैसे बहुत ज़्यादा नहीं, उसको सिर्फ इतना कि वो दब जाए <laughs> है ना, बस इतना ही, फूट जाए ये समझ लीजिए। तो उसको फोड़ के और रख चुके हैं। और इधर ना मैं झाड़ू लगा रही थी, मैं सोची इधर का पहले झाड़ू लगा के फुर्सत हो जाए। और ये अभी घर में नहीं है और जैसे ही आएंगे तो इनकी तेल की मालिश करेंगे। पहले तेल पकाएंगे ताकि जो तेल है वो गर्म रहे। अभी से गर्म करके रख देंगे ना तो फिर ये जब तक आएंगे तब तक ठंडी हो जाएगी। तो उतने देर में चलिए अपना घर का काम कर लेते हैं। तो जीसू का रूम ठीक कर लेते हैं क्योंकि यहीं पर ये लेटे हुए थे। और ये देखिए पर्दा हमेशा ये इसमें का जो बैंगल है ना लोग निकाल के और साइड में कर देते, पता नहीं इसमें क्या दिक्कत होता है, मुझे तो ये नहीं <laughs> समझ में आता। और आप लोग देखते होंगे कि मैं हमेशा उसमें लगाती हूँ। तो बस बिस्तर उस्तर साफ हो चुका है और झाड़ू पूरे रूम में झाड़ू लगा चुके हैं। और ये भी बस आने ही वाले हैं, तो मैं सोची कि चले अब तेल गरम कर देते हैं। तो तावे पर ही तेल पकाएंगे। और ना ये जो तेल है जब पकने के बाद भी थोड़ा देर ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही आप मालिश कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल गर्म होता है तो अपना हाथ भी ना थोड़ा वो जलने का डर रहता है। तो यहाँ पे देखिए तो लहसुन को ना छील तो लिए थे लेकिन कूटे नहीं थे, तो यहाँ पे देखिए तो कूट दिए हैं और साथ में अजवाइन भी निकाल दिए हैं। और मैं जो तेल बना रही हूँ सरसों के तेल में बना रही हूँ, क्योंकि जो मालिश वाली होती है ना तो सरसों के तेल में ही अच्छा होता है, ठीक है। और इसमें ना अजवाइन खूब सारा डाल दीजिए और अजवाइन जब तक अच्छा तरह काला ना हो जाए, लाल भी नहीं <laughs> काला हो जाए, तब जाके फ़ायदा करता है। जो उसका जितना भी गर्माहट होती है ना वो तेल में आ जाती है, पक जाता है, तो वो तेल ज़्यादा फ़ायदे करता है। और हम लोग के यहाँ तो हमेशा हम लोग पका के, हम लोग के यहाँ मेरे ख्याल से हर घर में जिसके यहाँ छोटे बच्चे होते हैं वो लोग भी तेल पका के रखते हैं, या जिनके यहाँ बुजुर्ग लोग होते हैं, हम लोग के यहाँ बुजुर्ग <laughs> लोग हमारे यहाँ बुजुर्ग हैं इसीलिए हम भी तेल पका के रखते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही सरसों का तेल गर्म हुआ इसमें डाल दिए खूब सारा अजवाइन और ये देखिए खूब सारा लहसुन। अब इसको ना पके पकाएंगे, जो ये तेल है ना ये आधा हो जाता है पक पक के। और इनका तेल मालिश हो चुका है और उसके बाद ये कहीं गए हैं और यहाँ पर मैं लहसुन लेके बैठी हूँ क्योंकि ये लेकर आए हैं चिकन, चिकन लेने के लिए गए थे। और बरसात का मौसम है ना तो बोले कि जब आज ऑफिस नहीं गए हैं तो चलो चिकन बनाओ, चिकन खाया जाए। <laughs> तो आज चिकन और पुलाव दोनों, यानी कि गोश्त पुलाव बनेगा। हम लोग ऐसे नॉर्मल में गोश्त पुलाव। <laughs> तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो मुर्गा है, मेरा मुर्गा <laughs> तो पक रहा है, यानी एक तरफ चढ़ा दिए हैं भुनने के लिए और एक तरफ पुलाव चढ़ा देते हैं। तो कुकर में ही पुलाव बनाएंगे, डेगची मिर्ची में नहीं बनाएंगे। जितना जल्दी काम हो सके उतना जल्दी करके। और आज ना मेरा आँख अगर आप लोग पास से देखेंगे, अब ऐसे तो मैं पास से नहीं दिखा रही हूँ, मुझे इतनी भयानक वाली नींद लग रही है ना कि बस मन कर रहा है जितना जल्दी खाना बनाएं और जाके सो जाए। नींद नहीं पूरा हुआ ना तो जिसकी वजह से एकदम सर भारी भारी लग रहा है। तो ये जिया नीचे बैठी है, आप लोग सोच रहे होंगे ये नीचे क्यों बैठी है, क्योंकि इसको नाश्ता चाहिए। नाश्ता नाश्ता नाश्ता, एकदम हम पागल हो गए। इस लड़की को देखिए, ध्यान से देखिए इस लड़की को, क्या चाहिए? अब बोलोगी मैगी खाओगी? हटा दिए कैमरा, जल्दी से बोलो, मैगी खाओगी? हाँ, क्या खाओगी? और चलो पापा आ रहे हैं अभी, हटा दिए हैं, जल्दी बोलो ना। नहीं <laughs> हटो। हम्म, नाश्ता चाहिए इनको, नाश्ता चाहिए। और आज तो हम एकदम रिकॉर्ड तोड़ दिए, मेरी आंख देखिए। <laughs> आज जो 2 बजे से सोए थे ना, 2 बजे से लेके 5 बजे तक एकदम, हाँ सवा पाँच बजे <laughs> जब ये ट्यूशन से आई ना तब हमको जगाई है।
पाँच नहीं सवा पाँच।
तो, तो आज हम ना खूब सोए हैं और इनको चाय भी बना के नहीं दिए हैं। अभी ये गए हैं दूध लेने के लिए क्योंकि इतना लेट हो गया था, तो इतना लेट हो गया था ना कि इनको चाय भी नहीं दे पाए। तो ये बोले कि दूध लेकर आएंगे और उसके बाद फिर, अ, चाय पियेंगे। इतने अच्छे हैं ये लोग, जितना आप लोग सोचते हैं ना उससे भी ज़्यादा इन लोग <laughs> उससे भी ज़्यादा इन लोग अच्छे हैं। कैसे कोई बुराई कर दे। तो अब आए, क्या हो रहा था, ये, ये लेट गई थी देखिए। <laughs> मेरे कैमरे से ना इन लोग इतना डरते हैं, बेचारी जैसे लेटी हम देखी आते हुए फिर उठ के बैठ गई। इतना तो खौफ इन लोगों को मेरा भी नहीं है <laughs> जितना आप लोगों का। हाँ आज कितना सन सन्नाटा लग रहा है तो अच्छा लग रहा है ना, नहीं तो इधर ना बातचीत भी नहीं। यहाँ क्या लग गया ये नई नई टी शर्ट पे, अच्छा ये लिपस्टिक लगी। तो ये और आप लोग को दिखाएं, कल, अ, कल के ब्लॉग में आप लोग को दिखाए थे कि इसमें, अ, फूल खिला था और ये देखिए आज हमारा फूल क्या हुआ। ये तो बेचारा ठीक से खिल भी नहीं पाया था और मुरझा गया, टूट गया, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा लगातार हुई ना, तो उससे बारिश की उसे बूंद से टूट गया। तो ये है। और बारिश के बाद जो मौसम थोड़ा सा खुलता है ना तो अच्छा लगता है बाहर खड़ा होना, बैठना वो। और पुदीना दिखाएं आपको, पुदीना कितना अच्छा लग गया है, लेकिन धनिया नहीं लगा। <laughs> दिखाए, बैठ के दिखाना पड़ेगा। ये देखिए ये पुदीना और धनिया का ना एक ठो ये बस लगा है ये, और नहीं पता कि लगेगा कि नहीं लगेगा, लेकिन हाँ ये है कि धनिया नहीं लगा हमारा धनिया। और हम आज थोड़ा सा, वैसे तो इतना मेकअप तो रोज ही करते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों किसी का कमेंट आया था <laughs> थोड़ा सा मेकअप कर लिया करिए, आप तो मेरी इंसल्ट करें, थोड़ी सी क्या होता है मेकअप करो तो भैया भरपूर करो, नहीं तो फिर मेकअप ही मत करो। तो लेकिन तुम फिर नहीं ना लेट रही थी, हम आ गए हम इधर से घूम के।
देखिए बैठी है बैठी है, लेटी नहीं, जहाँ लेटेगी ना तभी कैमरा लेके आए। क्या बोली, क्या बोली, कुछ बोली हो क्या तुम? है नहीं जिया नहीं लेटती है, कभी नहीं लेटती है, तो रात में भी ऐसे तो बैठे बैठे सो जाती है। <laughs> तो चलिए इंतजार करते हैं, ये आएंगे और उसके बाद चाय पियेंगे। बोल के तो गए हैं कि कुछ खाओगी, तो हम बोले कि लेते आइएगा। अब कोई ऐसे पूछता तो मना नहीं करना चाहिए, जैसे इंसल्ट हो जाती है ना सामने वाले की। तो हम बोले कि देख लीजिएगा जो आपको समझ में, आप देखिए कि क्या इनके समझ में आया। इनके समझ में दो चीज़ आता है, अगर रात का खाने होने का अगर ऐसा कुछ प्लानिंग होता है तो डोसा, शाम को अगर ऐसे कुछ समझ में आता है तो समोसा। <laughs> बस इसके अलावा आप कुछ उम्मीद नहीं कर सकते। हाँ कभी कभी ज़्यादा खुश हुए जिया अगर बोली तो मोमोज, बस ये। तो चलिए इन, हाँ, इनका इंतजार कर लेते हैं। टाइम देख लीजिए आप लोग, तो छः बज के दस मिनट हो रहा है। तो ये आ चुके हैं और चलें फिर अब चाय बनाएंगे। बर्तन वर्तन सब कुछ धो चुके थे, देखिए सब काम इधर का कंप्लीट हो गया था, गैस और सब कुछ साफ कर चुके थे। और आज ना खाना नहीं बनाना क्योंकि दोपहर का चिकन। क्या गिरा, क्या गिरा, कौन तोड़ा है, कौन तोड़ा था? तुम तोड़ी हो, वेरी गुड, शाबाश। तो दूध और समोसा आ चुका है, तो चलिए समोसा खाते हैं। हाँ, और दूध कितना देखिए गिराते गिराते लाए, ये देखिए बाइक से आते हैं ना तो बाइक से गिर जाता है। तो चलिए <laughs> तो चलिए चाय बना दें इनको आज चाय जी। तो दूध तो आ चुका है, तो चलिए फटाफट अपनी एनर्जी ड्रिंक बना लेते हैं। और ताज़ा ताज़ा दूध की जो चाय होती है ना उसका बात ही कुछ और होता है। जब खौल जाए उसको फ्रिज में रख दीजिए। फ्रिज में रखने के बाद तो जैसा लगता है ना दूध का सारा जो स्वाद होता है वो भी चला जाता है, और जो मलाई होती है वो ऊपर आ जाती है, तो नीचे से पानी पानी बचता है। और चाय बनाइए ना तो भी पानी पानी <laughs> चाय लगती थी। तो प्योर दूध का जैसे कि जो ताज़ा दूध होती है ना उसकी चाय अच्छी लगती है। तो बस चाय के लिए चढ़ा दिए हैं और चीनी चायपत्ती डाल देते हैं और उसके बाद फिर समोसा निकालते हैं और गर्मा गर्म समोसा खाया जाएगा। दो, एक मीठी और एक तीखी वाली जो चटनी होती है, वैसे हम लोग क्या ना जो तीखी वाली जो चटनी होती है वो कोई नहीं पसंद करता, सबको मीठी वाली वो जो वो जो चीनी वाली जो होती है ना लाल लाल ऑरेंज ऑरेंज जो होता है वो वाली जो चटनी होती है उसके साथ समोसा खाने में मज़ा आता है। तो यहाँ पे देखिए चार समोसा आया है, जबकि जीसू है नहीं लेकिन जीसू के लिए भी आया है। अब आदत हो जाता है ना कि हाँ <laughs> चार समोसा तो आया है। अभी लास्ट में देखिएगा तुम खाओ तुम खाओ तुम खाओ तुम खाओ ऐसे चलेगा, तो वही आधा आधा सब लोग शेयर कर लेंगे। तो चलिए जिया को दे दिए कि लो चलो। हाँ तो आप लोगों का बहुत ज़्यादा सवाल ये जो तीन चार दिन से ऐसा लगातार हो रहा है कि ये ऐसे पलट के कैसे खा सकते हैं। <laughs> ये हर समय ऐसे लेट के क्यों खा लेते हैं? देखिए पहली बात तो ये कि मेरे हस्बैंड को बोलने का सिर्फ हक मुझे है, मैं ही इनको डांट सकती हूँ, बोल सकती हूँ, जो भी है। तो प्लीज आप लोग ऐसे मत, मेरा गोपू तो और एकदम पौ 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 पौ। हाँ, तो इनको सिर्फ हम बोल सकते हैं। और ये सब ना टैलेंट होता है ऐसे लेट के खाने। जी लेट के खाइए। <laughs> जो चीज हम नहीं सुधार पाए वो आप लोग कैसे सुधार सकते हैं? ये तो मेरी इंसल्ट हो गई, इतने साल हम शादी को हो गया और हम इनको सुधार नहीं पाए, और आप लोग दो दिन में देखिए सुधार दिए। तो ये सब चीज अच्छा नहीं है, इनको सिर्फ हम बोलेंगे, हम जो इनको बोलना होगा वो आप लोग पहले हमको बताइएगा धीरे से कि ऐसे ऐसे, तब <laughs> बोलेंगे। कुछ टैलेंट कहाँ से आया आप में ये? <laughs> जी हैं जिया। <laughs> तो हम लोग समोसा खा लेते हैं और उसके बाद फिर चाय पीते हैं। तो हम लोग चाय वाय पी चुके हैं और समोसा भी खा चुके हैं और बस अब चलते हैं तो खाना की तैयारी करेंगे। और ये लोग मार्केट गए हैं, दोनों लोग मार्केट गए हुए हैं। तो मैं सोची जो लगे हाथ जो जो बर्तन निकलता जा रहा था ना, मैं उसे धो धो के रखती जा रही थी। तो अभी जो हम लोग चाय पिए उसका बर्तन धो देते हैं। और चाय का जो सस्पेन है वो अभी बाहर ही है, आप लोग देख रहे होंगे। मुझे क्या है ना कि जब चाय जब मिलती है ना तो बस चाय ही मुझे चाहिए, उसमें ना तो बिस्किट चाहिए, ना तो कोई समोसा खाओ, ना कुछ भी नहीं, सिर्फ चाय, तब तो मेरा मन भरता है। नहीं तो ऐसे में ना फिर मन नहीं भरता। तो मेरा मन नहीं भरा तो अभी चाय बनाएंगे। और यहाँ पर मैं आप लोग को दिखा रही थी कि आज बनाने वाले हैं जिया के लिए चिली चिकन, और वो भी ये वाला जो पैकेट वाला जो आता है ना, तो इसी से बना के फर्स्ट टाइम इसको ट्राई करेंगे और आप लोग को साथ बताएंगे, अगर अच्छा बनेगा तो बताएंगे कि हाँ आ, कि आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। इसकी जो रेसिपी है वो भी आप लोग साथ शेयर करेंगे, ठीक है। तो ये अंडे की ट्रे लाए थे तो मैं लगे हाथ सोची लाओ अंडा भी चेक कर लेते हैं कि कोई अंडा फूटा तो नहीं है। और फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि कोई भी अंडा ना फूटा नहीं था। तो बस चेक कर लिए हैं, अब उसको लगे हाथ फ्रिज में रख देते हैं। वैसे तो ये काम जिया का है, लेकिन अब जिया है नहीं तो मुझे ही करना पड़ा, तो लाओ करके हटा ही देते हैं, नहीं तो यहाँ पे सामने ना ऐसे ही फिर रखा ही रहता है और एक तो काम का वो रहता है, फिर जिया करो जिया करो, <laughs> इससे अच्छा है भैया कर लो। और यहाँ पे लगे हाथ चलिए आटा भी सान देते हैं। जब किचन में खड़े हैं ना तो ऐसा लगता है कि चलो सब काम कर और के फुर्सत होके उसके बाद चले, फिर एक बार बैठ जाइए ना तो फिर मन नहीं करता है कि उठ के कोई काम करें। तो बस आटा निकाल चुके हैं और बीच में इधर फिर जीसू के साथ चले गए थे बात करने के लिए। जीसू कॉल कर दिया था ना तो फिर उससे बात हो गई है। शाम के टाइम ज़रूर करता है, भले ही पाँच मिनट के लिए करे लेकिन करता ज़रूर है। तो मैं यहाँ पे ना पढ़ भी रही थी, ध्यान लगा था। जब कोई चीज़ है ना फर्स्ट टाइम बनाई है ना तो एक तो रहता है ना कि पता नहीं कैसा बनेगा, कैसे बनाना है, तो मैं उसे बार बार पढ़ रही थी कि कैसे बनाना है। लेकिन जैसा इसमें लिखा है मैं वैसे नहीं बनाऊंगी, क्योंकि अधिकतर मैं ऐसे ही करती हूँ, <laughs> जो रहता है ना मैं कभी नहीं वैसे ट्राई करती हूँ।
तो यहाँ पर देख लीजिए, तो थोड़ा सा अदरक लिए हैं, लहसुन लिए हैं, हरी मिर्च है और आधा प्याज है, ठीक है। और जो चिकन था इसमें क्या है ना, हड्डी वाला नहीं है और सिर्फ सिर्फ गोश्त है, ठीक है। धो के और इसको रख चुके हैं और महीन महीन महीने बड़े बड़े टुकड़े में ही जैसे कट होके आया था वैसे ही है। मैं इसमें ज़्यादा कुछ छेड़खानी नहीं करी, चाहती तो और भी ज़्यादा जिसको हाफ हाफ कट कर लेते हैं ना तो ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके पास टाइम है तो इसको ना आप और भी कट कर लीजिए, बहुत बड़ा बड़ा पीसेस है। तो जो बहुत ज़्यादा था मैं उसे कट कर ले रही हूँ और बाकी सिर्फ ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। तो बस अब जैसे मैं बना रही हूँ वैसे ही आप लोग बनाइएगा ना तो बहुत अच्छा और जल्दी बन जाएगा। बच्चों को बहुत पसंद आएगा, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा, क्योंकि ये जो है ना थोड़ा सा ना तीखा तीखा सा बनता है तो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार बनता है। आप लोग चाहें तो जो मैं अभी चिकन फ्राई कर रही हूँ ना, आप सिर्फ इसको भी कर सकते हैं। और कभी अगर शाम के टाइम में चाय के साथ आप दे सकते हैं, या कोई मेहमान आ गए हैं तो आप उनको फ्राई करके भी दे सकते हैं, ऐसे भी आप खा सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि चिली चिकन के साथ ही। तो इसमें जो चिकन के पीसेस थे उसमें डाल दिए, वो जो पेस्ट बनाए थे वो डाल दिए, और पेस्ट एकदम महीन नहीं बनाए थे, सिर्फ हल्का सा दरदरा किए थे वो डाल दिए हैं। और उसमें डाल दिए थे कॉर्नफ्लोर, और उसके बाद सॉस डाल देते हैं। तो वेनिला नहीं, वेनिला नहीं <laughs> क्या है <laughs> वाइट वाइट विनेगर वो डाल दिए थे, चिली सॉस डाल दिए थे, सोया सॉस डाल दिए थे, और बस अब इसको मिक्स कर दिए। नमक मैं भूल गई तो चलिए थोड़ा सा इसको नमक भी डाल देते हैं। नमक ना हल्का डालिएगा क्योंकि सॉस में ना अपना नमक होता ही है, फिर आप नमक अगर अंदाजे से डाल देंगे ना तो फिर नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए नमक हमेशा जब भी आप चिली चिकन, चिली पनीर कुछ भी बनाए ना तो उसमें नमक हल्का डालिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं नमक डाल के और फिर इसको मिक्स करके और थोड़ा देर के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं ताकि जो सॉस है वो चिकन में अच्छी तरह से चला जाए, ठीक है। और अब ये जो फैलावन हुआ है इसको सब कुछ समेट देते हैं। मैं लगे हाथ जब भी कभी काम करते या रेसिपी भी शेयर करते हैं ना तो लगे हाथ सोचते हैं ना कि काम अपना सब हटाते जाएं क्योंकि करना हमें ही है ना। तो यहाँ पे वो जो जो पाउच था ना वो उसका जो है वो पानी में घोल तैयार करके उसको रखना है। और कभी भी आप कोई भी अगर बनाइए कोई भी चीज़ तो अगर वो जो जो पैकेट वाला जो रहता है ना, जो पाउडर होता है, जो पाउडर अगर यूज़ करते हैं ना तो उसको ना 10 मिनट के लिए पानी में फुला दीजिए तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो बस वो जो पाउच था उसको फाड़ के और पानी में ना अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं डाल दी, और गर्म पानी में नहीं ठंडे पानी में। यहाँ पे मैं आप लोग को आ गई थी दिखाने के लिए। तो ये देखिए कितना अच्छा काला काला ऐसा इसका पेस्ट तैयार हुए है। लेकिन अब चिली वाला है तो काला ही होगा ना, क्योंकि इसमें सॉस वॉस सब है। और जब भी ये बनाइए ना, इसमें सॉस वॉस भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ऐसे ही बन जाता है, तो इसीलिए। तो यहाँ पे मैं रिफाइंड जब गर्म हो गया तो इसमें जो चिकन के पीसेस रखे थे ना वो इसमें डाल दिए हैं। और अब इसको ना फ्राई करेंगे, पहले तेज़ आंच पे फ्राई करेंगे और उसके बाद फिर आंच को धीमा कर देंगे और फिर धीमे आंच पे फ्राई करेंगे। तो ना धीमा धीमा करके फ्राई करिएगा और इसको ऐसे ही खाएंगे ना तो भी बहुत <laughs> मज़ेदार लगता है। तो लेकिन अभी हम लोग तो बना रहे हैं चिली चिकन, तो इसीलिए हम लोग मज़ेदार वाला नहीं खाएंगे, हम लोग उससे भी ज़्यादा मज़ेदार वाला खाएंगे। तो यहाँ पे चिकन के जो पीसेज है वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है और अब इसको ना प्लेट में निकाल देते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये जो रिफाइंड है ना ये बहुत ज़्यादा है, तो इतना सारा रिफाइंड हमें नहीं चाहिए, इसमें से हम आधा निकाल लेंगे और जितनी की ज़रूरत है सिर्फ उतना ही रखेंगे, ठीक है। तो आधा निकाल चुके हैं और अब इसमें डाल दिए हैं आधा महीन कट किया हुआ प्याज और इसको कर देंगे साइड में। और जो हम लोग लहसुन और अदरक का जो पेस्ट बनाए थे ना वो उसको भी साथ साथ में साथ में इसको साइड में डाल देंगे ताकि लगे हाथ सब एक साथ ही फ्राई हो जाएगा। और हमें ना प्याज भी बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसको जब हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा बस इसको आपस में मिक्स कर दीजिएगा, बहुत ज़्यादा इसको वो करने की ज़रूरत नहीं है। इससे क्या होता है ना, जो महीन प्याज ऑप्शनल है, अगर डालना चाहे तो डाल सकते हैं, तो बड़े-बड़े भी डाल सकते हैं, लेकिन इससे क्या होता है ना कि ग्रेवी आपकी गाढ़ी हो जाती है तो वो और मज़ेदार लगता है, ठीक है। तो इसमें जितना भी वो था पेस्ट था वो डाल चुके हैं और अब इसको आपस में मिक्स कर देते हैं। हो गया जितना फ्राई होना था। और उसके बाद आप जब इसको हल्का सा से भूनेंगे ताकि जो लहसुन और जो अदरक है ना वो भुन जाए, बाकी तो उसमें कुछ ऐसा है भी नहीं कि बहुत ज़्यादा इसको भुनना है। और यहाँ पे एक प्याज को ना बड़े-बड़े कट करके डाल दिए थे, मेरे पास शिमला मिर्च नहीं था, शिमला मिर्च होता तो इसमें शिमला मिर्च भी डालते, उससे क्या होता है ना टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता, लेकिन नहीं था। और अगर आपके पास होगा तो आप इसमें शिमला मिर्च ज़रूर डाल दीजिएगा, ठीक है। अब बस अब इसको हल्का सा बस इसको फ्राई करेंगे जितना कि सॉफ्ट हो जाए, ज़्यादा नहीं करना है। और उसके बाद ये जो चिकन के पीसेस हैं इसको डाल देते हैं और थोड़ा बहुत बचा <laughs> बचा लिए थे ताकि ये लोग आएंगे ना तो एक एक पीस खा लेंगे। उसके बाद ये जो हम लोग घोल तैयार करके रखे थे वो सॉस वाला जो पाउच वाला जो था, और बस उसको डाल दिए हैं। और एक मिनट इसको हाई फ्लेम पे करके ना पकाना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है, ये गाढ़ी हो जाती है। मैं यहाँ पे चख रही थी कि इसमें नमक डालना है कि नहीं डालना है, क्योंकि फर्स्ट टाइम था ना, लेकिन इसमें नमक है, इसमें नमक तक नहीं डालना है। और जो मैं इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाली ना वो भी नहीं डालना है, कुछ नहीं डालना है। लेकिन अगर आप मेरी तरह बनाएंगे ना तो बहुत यम्मी बनेगा, ये मैं बोल रही क्योंकि हम लोग खा चुके हैं इसलिए बता रहे हैं कि ऐसे बनाइएगा तो और भी ज़्यादा अच्छा। थोड़ी सी मेहनत तो कर ही सकते हैं, इतना थोड़ी कि इतना भी मेहनत <laughs> नहीं तो यहाँ पे देखिए तो मेरा चिली चिकन एकदम मस्त एकदम तैयार हो चुका है, ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है और कुछ भी झंझट नहीं है। आप इसको चाहें तो ये मैं चिकन में बना रही हूँ, आप चाहें तो पनीर में भी बना सकते हैं, पनीर का ही ये था, तो आप चाहे जिसके साथ भी बना सकते हैं, लेकिन बनाइएगा ज़रूर, एक बार ट्राई करिएगा, बच्चों को भी बहुत अच्छा लगने वाला है। तो चलिए फिर अब इसको तो ये तैयार हो चुका है और ढक के इसको रख देते हैं और उसके बाद फिर रोटी वोटी बना लेते हैं। लगे हाँ, तब हम सोच रहे हैं यहाँ पे खड़े हैं तो लाओ रोटी वोटी भी बना के और फिर फुर्सत हो जाए। दूध अभी तक हम गर्म नहीं किए हैं, तो चलिए एक गैस खाली है तो एक पे दूध चढ़ा देते हैं और एक पे रोटी बना देते हैं, तो दोनों काम एक साथ हो जाएगा ना। और करके फिर सारा काम करके ना उसके बाद ही फिर इधर से निकलेंगे। जब किचन में आ जाइए तो ऐसा मन करता है ये भी कर लो, वो भी कर लो, ये भी कर लो, और फिर सब लोग कहेंगे करती क्या हो, औरतें क्या करती हैं, बहुत सारा काम कर लेती हैं जो कि पता भी नहीं चलता है। आ, हम लोग को तो पता चलता है, लेकिन हाँ आदमियों को नहीं पता चलता, बच्चों को नहीं पता चलता है कि क्या करती हैं काम। तो बस हंसी मजाक अपनी जगह है, लेकिन वाकई बता रहे लेडीज़ की थोड़ा सा रिस्पेक्ट करिए आप लोग, करना चाहिए। तो देखिए आप लोगों के चक्कर में मेरी रोटी <laughs> रोटी ना कभी-कभी ऐसा होता है कि रोटी बेलाती नहीं है, आखिर मुझे दोबारा फिर इसको लेके लोई बनाना पड़ा। तो फटाफट बना लेते हैं और उसके बाद फिर चलेंगे वीडियो की एडिटिंग करेंगे। और आज मुझे थोड़ा सा डर लग रहा है कि आज मेरा वीडियो ना पता नहीं कितने बजे जाएगा, क्योंकि लेट पे लेट हो रहा है। और हम सोच रहे थे कि खाने के लिए लेट ना हो, क्योंकि जिया जल्दी से सो जाती है ना, फिर उसको खाना भी नहीं मिल पाता है। और आज उसका फेवरेट बन रहा है तो खाना वो पहले बन जाएगा तो खा लेगी। तो बस इसीलिए रोटी बना रहे हैं, तो फटाफट रोटी बना लेते हैं, दूध गर्म कर लेते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों से मिलते हैं। तो अभी टाइम हो रहा है, अभी साढ़े आठ नहीं हुआ है और खाना वाना सब कुछ बन गया, बर्तन जो था वो भी धो चुके हैं, रोटी बना दिए हैं, सब काम एकदम कंप्लीट हो गया है। और अब मेरा काम कुछ भी नहीं है। अभी ये गए हैं रामलीला और रामलीला से आएंगे। इस बार हम लोग के यहाँ रामलीला होगा, तो चलिए बड़ा खुशी की बात <laughs> बहुत दिन बाद रामलीला होगा। तो ये रामलीला की मीटिंग में ही गए, जैसे कि वहाँ पे बैठते हैं ये लोग, शाम को सब प्लानिंग व्लानिंग करते हैं। तो अभी नहीं आएंगे, ये आएंगे मेरे ख्याल से नौ साढ़े नौ बजे तक आएंगे। खाना बन चुका है और अब क्या है कि अब हम आराम करेंगे। खाना जब ये आएंगे तो जिया खाना निकालेगी, उसके बाद खाना सबको खिला के और फिर रखेगी। तो ये सब काम अब जिया का। अब मेरा काम क्या है, वीडियो की एडिटिंग करेंगे और वीडियो को अपलोड करेंगे। तो आज थोड़ा सा लेट हो गया है और मेरे ख्याल से एडिटिंग करते करते और अपलोड करते करते साढ़े नौ से ज़्यादा हो ही जाएगा, हो जाएगा आज थोड़ा सा लेट, क्योंकि आज हम थोड़ा सा लेट में उठे थे ना, तो लेट में उठे, फिर लेट लेट में काम हुआ, तो लेट लेट की आज सब कुछ हुआ <laughs> तो इसीलिए। तो चलिए फिर आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और हाँ, मेरा पंद्रह हज़ार अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है लास्ट का जो होता है ना, लास्ट का जो दस जो सब्सक्राइबर होते हैं ना, वो होने में ना बहुत टाइम लगाता है। और लास्ट जब नाइन्टी नाइन पे जब अटका रहता है तब तो और ज़्यादा लेट होता है। तो ये जो चीज़ होता है ना, ये ज़्यादा धक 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 परेशान करने के लिए। और देखिएगा जब होगा ना तो अचानक में दस बीस एक साथ बढ़ जाता है, तो ये होता है। तो अभी तक नहीं हुआ है और ध्यान लगा हुआ है कि हाँ कब होगा कब होगा। तो चलिए हो जाएगा इंशाल्लाह, जल्दी ही हो जाएगा। तो चलिए फिर आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो एक लाइक तो बनता ही है ना, और एक लाइक के साथ एक शेयर फ्री है, <laughs> एक के साथ एक फ्री है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी तो बस एक शेयर कर दीजिएगा, और जो चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे कल एक नए ब्लॉग के साथ, अब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।